एक रुपया में तीन गिलास, लालू वीपी रामविलास। कहानी सन 1990 की है, जब बिहार में जनता दल की सरकार बनी, लालू प्रसाद यादव मुख्यमंत्री बने और तब एक नारा गूंजा कि एक रुपया में तीन गिलास, लालू वीपी रामविलास। अब एक रुपया में क्या तीन गिलास, तो एक रुपया में तीन गिलास ताड़ी और ताड़ी के साथ नाम जोड़ा गया लालू यादव, वीपी सिंह पूर्व प्रधानमंत्री और रामविलास पासवान का। अब सब कुछ हुआ क्यों और कैसे उस वक्त पर लालू प्रसाद यादव पासवान और पासियों के हीरो बन गए, यह सारी की सारी कहानी आपको हम सुनाएंगे। आपको बताएंगे कि कैसे पासवानों ने इसका तोड़ एक ऐसा नारा निकाला कि रामविलास पासवान का कद राजनीति में और बढ़ता चला गया और लालू प्रसाद यादव को तो पासवान और पासी अपना हीरो मान बैठा। आगे आपको हम पूरी कहानी सुनाएंगे, लेकिन उससे पहले हमारा परिचय। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। साल 1990 में कहानी की शुरुआत होती है। जब चुनाव होता है तब चुनाव के बाद जनता दल की सरकार बनती है। लालू प्रसाद यादव बतौर मुख्यमंत्री बिहार की कमान को संभालते हैं। अब लालू प्रसाद यादव के हाथ में बिहार राज्य का सारा का सारा फैसला लेने का अधिकार होता है। लालू प्रसाद यादव एक ऐसा फैसला लेते हैं कि पासवान और पासी खुशी के मारे नाचने लगते हैं, कूदने लगते हैं। अब लालू यादव ने किया क्या, तो लालू प्रसाद यादव ने जो ताड़ी होता है उस ताड़ी पर से सरकार का जो टैक्स होता था उस टैक्स को हटा दिया। अब जब ताड़ी पर से टैक्स हट गया तब ताड़ी और सस्ता हो गया और पासवान पासी एकदम गदगद हो गए। और उसके बाद विपक्ष ने कहा कि इससे तो ताड़ी पीने वालों की संख्या बढ़ जाएगी, लोग नशा के लिए ताड़ी पीने लगेंगे। और तब विपक्ष ने नारा लगाया कि एक रुपया में तीन गिलास, लालू वीपी रामविलास। मतलब कि रामविलास पासवान और लालू यादव को लेकर जब यह नारा गढ़ा गया तो ये नारा विरोध का नारा था कि लालू वीपी और रामविलास को बदनाम किया जाए। लेकिन इसके बाद पासवान और पासियों ने रामविलास पासवान के लिए इस नारे को ऐसा गढ़ा कि रामविलास पासवान का राजनीतिक कद उस वक्त पर कहा जाता है कि इस नारे से तय होने लगा।
अब रामविलास पासवान के समर्थकों ने क्या कहा, तो रामविलास पासवान के समर्थकों ने नारा लगाया कि एक रुपया में तीन गिलास, जीतेगा भाई रामविलास। यह 1990 के चुनाव के बाद की कहानी है। उस वक्त पर लालू प्रसाद यादव और रामविलास पासवान कभी एक दूसरे का हाथ थामकर एक साथ उठाया करते थे, एक साथ बड़ी-बड़ी रैलियों को संबोधित करते थे और उसी वक्त पर वादा किया गया था पासवान और पासियों से कि अगर सरकार तुम्हारी बन गई, मतलब कि अगर तुमने वोट दिया और हम लोग सत्ता में आ गए तो फिर पासवान और पासियों के ताड़ी पर से टैक्स हटेगा। लालू यादव ने अपना वादा निभाया और लालू यादव पासवान पासियों के लिए हीरो बन गए। रामविलास पासवान उस वक्त पर पासवान और पासियों के बड़े नेता बनते चले गए और उसी वक्त पर यह नारा गूंजा कि एक रुपया में तीन गिलास, लालू वीपी रामविलास। फिलहाल पुराने तमाम नारों की अलग-अलग कहानी है कि कौन सा नारा कब गढ़ा गया। अब 2024 का लोकसभा का चुनाव सर पर आ चुका है। पासवान पासी ताड़ी सब कुछ इस बार भी मुद्दा है, क्योंकि पासवान पासी कह रहा है कि ताड़ी पर बैन है, सरकार ताड़ी पर से बैन हटाए। लालू यादव जिन्होंने ताड़ी पर से टैक्स हटाया, उनके बेटे आज उप मुख्यमंत्री हैं, लेकिन फिर भी आज के डेट में ताड़ी पर बैन है। पासवान और पासी इसका विरोध करता है। हमने आपको नारे की पूरी कहानी सुनाई। आगे देखिए कि इस बार के चुनाव पर इसका कितना प्रभाव पड़ता है। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।